दोस्तों जैसे जैसे नई नई टेक्नलोजी आ रही हैं वैसे ही वैसे उनको डेवलब करने के लिए नई नई प्रोग्रामिंग लैंग्विजेज भी आ रही हैं तो आज आप फी वीडियो देखते जाहिए और मैं एक एक्जांपल मैंने लिया है HTML का Hypertext Markup Language और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप HTML की coding अपने mobile phone में कैसे कर सकते हैं अगर आपके पास computer नहीं है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विकरांत आप देख रहे हैं Tech Guruji विकरांत तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों तो आपको इन दोनों मैंसे कोई एक app install करनी होगी description section में दोनों app का link आपको मिल जाएगा दोस्तों मैं आपको बता देना चाता हूँ कि ये जो पहली वाली app है ये थोड़ी lower model की है और जो ये दूसरी वाली app है ये थोड़ी higher model की है यानि ये थोड़ी advanced app है तो आप solo learn को ही install अपने phone में करें ये जो first वाली app है इसको भी solo learn नहीं बनाया है तो आप second वाली app को install कर लें दोस्तों app install होने के बाद login आप कर लीजे अगर आप इसके पहले से ही user है और अगर नहीं है तो आप sign up कर लीजे उसके बाद कुछ ऐसा interface आपको देखने को मिलेगा आप इसमें पूरे worldwide competitions कर सकते हैं अगर आपको HTML अच्छे से आ गया है या इसमें और भी बहुत सारी programming languages support करती हैं आप उनका भी इसमें practical कर सकते हैं फिलाल मैं आपको HTML का दिखाऊंगा दोस्तों तो सबसे पहले आपको यहां क्लिक कर लेना है जैसे ही आप क्लिक करेंगे कुछ ऐसा interface आपके पास आएगा आपको यह जो HTML overview है इस पर क्लिक करना है जैसे ही आप क्लिक करेंगे इन में से आपको किसी पर भी क्लिक कर लेना है जैसे मैं what is html पर कर दे रहा हूँ और यहाँ जो एक example दिया रहता है इसके नीचे लिखा होता है try it yourself तो आप simply इस पर क्लिक कीजिए अगर आपको basics नहीं आते हैं तो आप basics इसी app से सीख सकते हैं चाहे आप first app ही download कर सकते हैं मैंने अभी आपको previously दिखाई थी दोस्तो default इसमें ऐसा interface आता है आप चाहें तो इसका interface बदल सकते हैं जैसे अगर आप ये menu के dots पर क्लिक करें तो यहाँ एक option आएगा आपके पास रुकिये मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तो तो ऐसे आपके पास option आ जाते हैं फिलाल इसमें dark theme सेट है अगर आप light theme चाहिए तो आप simply पर क्लिक कर जीजिए यहाँ light theme आ जाएगा उसके बाद आप यहाँ अपनी coding कर लीजिए और अगर output आपको अपना देखना है तो ये देखे run command है simply आप जब run करेंगे तो आपकी coding एक output में नजर आ जाएगी जैसे ये देखे आ गई है I am a paragraph क्योंकि मैंने यहाँ coding क्या की थी paragraph tag लगा के I am a paragraph उसके आप paragraph tag close कर दी दोस्तो शेयर के option से आप अपनी coding को share भी कर सकते हैं save करने के बाद दोस्तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं मैंने बहुत सारी coding की थी तो उनमें से कुछ pictures मैं आपको दिखा दे रहा हूँ जैसे मैंने ये coding की थी और इसका ये पूरा HTML format ये है उसके बाद आ जाता है ये उसका HTML format ये है दोस्तो ओवरॉल ये एप बहुत अच्छी है मैं भी इसको use करता हूँ क्योंकि मेरे पास computer नहीं है दोस्तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैं इसमें competitions भी करता रहता हूँ क्योंकि मुझे HTML का कुछ basics आते हैं दोस्तो एक बार अगर आप ये एप डाउमलोड कर लेंगे तो आप बहुत अच्छी तरीके से HTML सीख जाएंगे क्योंकि इसमें basics भी सिखाए जाते हैं तो overall एप अच्छी है डाउमलोड करके देखिएगा दोस्तो तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा ये अप अच्छी लगी होगी तो वीडियो को like कीजेगा share कीजेगा और channel को subscribe करना बिल्कुल न भूलिएगा क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे टेकनिकल वीडियो लाता रहता हूँ